नमस्कार दोस्तों आईए मेरे भाईयों और बहनों माई फ्रेंड्स आज हम आपके साथ इंशुरेंस से जुरी हुई टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो हमारी चैनल का नाम हमने रखा है वो रखा है हमने इंशुरेंस की बात कुलदीब कात्याइन के साथ ठीक है तो मैं हूँ प्रोडक्स के उपर क्लेम रेजक्शन के उपर और कौन सा इंशुरेंस ले कौन सा इंशुरेंस हमारे लिए बैनिफीशल होगा कौन सा इंशुरेंस जब हमारे को जरूरत हो उस समय हमारे लिए बैनिफीशल होगा साथ-साथ हम यह भी डिसकस करेंगे कि इंशुरेंस का प इंस्योरेंस को इंस्योरेंस में दो तरह के कंसेप्ट मिलेंगे आपको एक LIC और एक GIC Life Insurance Corporation and General Insurance Corporation LIC का नाम सुनते ही सबसे पहले हमारे दमाग में ख्याल आजाता है Life Insurance Corporation of India, LIC of India तो वो एक अलग हो गया जो भारत सरकार का जिसमें कुछ percentage share होता है ना लेकिन बाकी सारे जितने भी Life Insurance Corporation है उसको भी गवर्न करती है, सबको एक ही गवर्न करती है, Governing Body का नाम क्या है IRDAI है ना, Insurance Regulatory Development Authority of India जितने भी Insurance Companies हैं, इन सब का Governing Body यह है, IRDAI है ना अब इसमें से trustability जो है, वो किसका है नहीं है, वो एक अलग topic का भी से है, आप लोगों के सामने होती है सारी बाते हैं, अब Life Insurance Corporation के जो product होते हैं, वो दो तरह के होते हैं, एक होता है प्योर टर्म जो की WT profit मतलब without profit, तो प्योर टर्म policy क्या होता है मित्रों, friends, मेरे गुरुजनों, माताओं, बेहनों, प्योर टर्म policy होता है कि उस दरम्यान हमने मानलो 25 साल का टर्म insurance लिया और 25 लाख के लिए हमने policy ली और suppose कीजिए कि उस 25 साल के दरम्यान मेरे death हो जाती है तो उस case में अगर हमने 25 लाख के policy लिये हैं, तो जिनको भी हमने इनोमनी बनाया है wife को, बच्चे को, फादर को, मदर को, उनको पूरे के पूरे 25 लाख रुपिय मिल जाते हैं बसलन, इसमें सर्थ क्या होगा, कि जो हमने document लगाए हैं, हमारे agent के थूझ जो document गया, वो सही सही गया हो कई बार मैंने देखा है, ऐसा होता है, कि आपने 25 लाख के policy ले लिए जब, लेकिन आपके death होने पे, या उस बंदे की death होने पे claim दिलाना थुरा सा difficult हो जाता है क्योंकि document सही से नहीं लगाया होता है, तो हम आप से ये कहेंगे कि document चेक जरूर करें, जब आप अपनी policy करवाए हैं, जाहिर सी बात है अपने परिवार के financial security के लिए insurance लेते हो हैं, तो आप document जो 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 जरूर verify करवाए हैं, उसको जरूर सही हो उसमें, कि जब आप policy purchase कर हैं, तो आपका नाम pen card, आधार card में जैसा है, वैसा ही type हो के आया हो policy पे, ठीक है, आपके nominee का, जिनको भी आपने nominee बनाया हो, मतलब wife को, या mother को, या बच्चे को, उनका भी spelling वगेरा correct हो, और अगर possible हो, तो nominee का आधार card वगेरा भी जरूर लिंक करवा दें, ताकि अगर unfortunately आपकी मतलब उस बंदे की जिसका हमने insurance किया है, उसका अगर death हो जाए, तो claim लेना बरा ही easy हो, claim लेना difficult नहीं हो, ठीक है, तो LIC और GIC में आईए एक pure term without profit का हो गया, लेकिन अगर ये term insurance में मेरी death 25 साल के बाद होती है, 25 साल के अंदर नहीं होती है, तो हमारे को क्या मिलेग उस case में हमें कोई profit नहीं मिलता है, वो zero मिलता है, ठीक है, तो ये within the period अगर मेरी death होती है, तो मेरे परिवार को अगर मैंने 25 लाक लिए है, तो 25 लाक का amount मिल जाता है, दूसरा endowment with profit लेंगे, तो endowment with profit में क्या है, कि अगर मैंने 25 लाक के policy लिए हो, और मेरी death within 25 साल में हो जा जाती है, तो 25 लाक तो मिलेंगे ही मिलेंगे, साथ में कुछ loyalty addition वगेरा भी मिल जाता है, और बान के चलिए 25 साल में मेरी death नहीं होती है, तो एक fixed amount होता है, जैसे मैंने 25 लाक के policy लिए है, और 20 साल की policy है, तो अमूमन 50 लाक के करीब या 40 से 50 लाक के करीब एक amount होती है, जो क मिल जाएगी, इसलिए उसमें slogan लिखा रहता है, जैसे जीवान आना देख policy है, उसमें slogan क्या लिखा रहता है, जिन्दगी के साथ भी, जिन्दगी के बाद भी, का मतलब क्या होता है, कि अगर हम रहे, तो भी हमारे को मिलना है, हमने 25 लाक LIC को PA किये हैं, 40 से 50 लाक के बीच मिल जाएगा, अगर जो मेरी death हो जाती है, तो भी मेरे परिवार को 25 लाक मिल जाएगा, तो इसलिए इसको हम कहता है, with profit, अब with profit वाले policy भी दो टाइप के होते हैं, एक होता है, endowment policy, और एक हो जाता है, आपका money back policy, endowment policy में कठा एक बार भी ही policy के सारे पैसे हमारे को matured होके मिलते हैं, तो वो हमारा term, 16 साल, 20 साल, 25 साल, as per the age, decide होता है, ठीक है, और एक होता है, money backness में हर 4-4 साल के इंटरवल पर या 5-5 साल के इंटरवल पर या किसी किसी केस में 3-3 साल के इंटरवल पर हमें एक fixed amount मिलते रहता है, और end में भी हमें maturity मिलता है, यह सब चीजे हम बात होल लाइफ पॉलिसी में, LIC के दो पॉलिसी हैं, जैसे जीवा नानन जीवा नमंग बोलके आता है, अगर पूरे आप 100 साल रहते हैं, है ना, 100 साल तक के लिए पॉलिसी होती है, अब इन दोनों को बात में मैं समझाओंगा, कि इन दोनों में क्या difference है, अभी आप सिरभ यह नहीं जानी है, होल लाइफ मतलब पूरे 100 साल के लिए पॉलिसी होती है, ठीक है, तो उसमें जैसे मैंने नाम लिया जीवा नानन जीवा नमंग का, अब आईए, इंस्वरेंस के दूसरे सेग्मेंट पे आते हैं, जो की बहुत विशाल सेक्टर है, जो है GIC, General Insurance Company, है ना, General Insurance Company, Normally कौन-कौन से प्रोडक्ट बेचती है, मोटर को बेचती है, ना, कार का हो, टुवीलर, फॉर्वीलर है ना, इस तरह के मरीन इंस्वरेंस उसके अंदर आ जाता है, ना, सौब, फैक्टरी, मोटगेज, यह सारे इंस्वरेंस उसमें आ जाते हैं, फिर Health Insurance का एक सेगमेंट होता है, Health में, MediClaim हो जाएगा, जो आपके Health से Related और Accident Care Policy होती है, कि अगर उस बंदे का Accident हो जाए, और Accident के कारण उसकी Death हो जाए, तो पूरा जो हमने दे से, मानलो, 10 लाग का लिया हुआ है, तो वो 10 लाग उनके Family को मिल जाता है, साथ-साथ उसमें कुछ additional feature भी होते हैं जो आप Premium को बढ़ा के ले सकते हैं, क्या-क्य additional feature होता है, कि मानलो, उस बंदे नो उसमें ले रखा है कि, अगर मैं Accident के कारण अरणमेंट होता हूँ, तो मिरको कुछ amount मिले, जैसे कोई कोई कंपनिया 55% देती है, कोई 20% देती है, कोई 50% कोई एक fix amount रख लेता है, कि मैं 2, लाक रुपे तक देखुआ है, उसके उपर आपका लगेगा, पर फ्रेंट्स, यह Accident Care Policy का जो प्रीमियम होता है, बहुत ही कम होता है, लगबग सारे 2200 रुपे के करीब में, आपका 20 लाक रुपे तक का Accident Care हो सकता है, है ना, 2250 रुपे में रुपीट कर रहा हूं, देने के बाद, पूरे 20 लाक का Accident Care Policy हो जाता है, कि अगर आपकी Accidental Death, Normal Death की बात नहीं हो रही है, Accidental Death हो जाए उस साल में, या फिर, आप Accident के Care अगर Admit होते हैं, इसमें 2-4 फीचर Admit होता है, जैसे कि अगर मालो आप, आपकी इतनी Accident हो जाती है उस बंदे की, कि उसको Bad Rest मिल गया, तो 100 हफते का 5000 रुपया ऐसा भी होता है, कि 5000 पर वीक आपको मिल सकता है, पूरे 100 विक तक, 100 विक तक हैं, लेकिन उसमें क्या होगा, कि आप Bad Rest में चलेगे, Accident के कारण आपको इतनी सिवियर चोट लगी, कि आप काम नहीं कर सकते, तो यह हो गया, आपका Accident Care, इन सब पर हम बाद में आएंगे, डेटेल में में जाएंगे, अभी सिरब आप यह देखो, कि आएगी, आप पहले अड्मिट हो जाओ, अपने खर्चे कर दो, बाद में आप सारे औरिजनल पेपर के साथ फॉर्म सब्मिट करेंगे, बीस से बाहिस दिन के अंदर वो जो अमाउंट है, जितने भी आपने खर्चे हैं, वो सारे आपके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाते हैं, तो हम इसे रिंबर्समेंट कहते हैं, दूसरा होता है कैसलेस, तो फ्रेंड समित्रों आप जब भी जाओ, तो आप यह जरूर चेक करो कि कैसलेस में ही जाएं, क्योंकि मालो हम राज में एकदम से बिमार वे और मेरी जो जरूरत है, वो दो लाग, चार लाग, पांच लाग की आन पर ही, तो हम किस से मांगने जाएं, तो जब मैडिकलेम लें तो यह जरूर सुनिश्चित कर लें, कि वो कैसलेस हो, कैसलेस का होता हूँ, एक दिन या उससे जादा, बार-बार में कहता हूँ, कि मैडिकलेम पॉलिसी तभी अफेक्टिव होता है, नॉर्मल केसे में, जब वो 24 घंटे या उससे जादे के लिए बंदा एडमिट होता है, तभी मैडिकलेम पॉलिसी में मिलते हैं, ठीक है, तो उसमें हो होस्पिटल कैस्ट बेनिफिट कि अगर 24 घंटे से जादा रहा तो उसमें पर डे का फिक्स रहता है, अगर आप 500 रुपया, 1000 रुपया, 2000 रुपया तक का आप ले सकते हैं पर डे, उसका एक अलग से प्रीमियम बन जाता है, नॉर्मान लेते हैं कि एक दिन में कोई बंदा एक बार में कोई बंदा, साथ दिन के लिए अडमेट रहा तो एक दिन काटके 6 दिन का उसे 3000 रुपया रिंबर्स हो जाएगा, उसके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा, यह होस्पिटल कैस्ट बेनिफिट, फिर एक्स्ट्रा केर या टॉप अप पॉलिसी, जैसे मोब पांच लाग कोई मैने ने रखता, पहले जो पांच लाग लेता तो वो बरे सान से कहता था कि हमारे पास पांच लाग का मेडिक लेम है, पर फ्रेंड्स डेली, एंस्यार वगेरा में या बड़े-बड़े सिटीज में पांच लाग की कोई वैल्यू नहीं है, तो अब पांच लाग की पॉलिसी मेरे पास बेसिक पॉलिसी है, उसके उपर अगर मेरा खर्च आता, जैसे हमारे फैमली में से हम या कोई भी मेंबर एड्मिट हुए, मेरी पॉलिसी पांच लाग की है बेसिक पॉलिसी और मेरा खर्च वा साथ लाग रुपया, तो पांच लाग त ये बहुत सस्ते होते हैं, 5 लाग के ऊपर 20 लाग का पॉलिसी लेते हैं, 2 प्लस 2 का आपका फैमिली साइज है, एक अबरेज मैं बता रहा हूँ, 40 साल के नीचे जो हैड बंदा है, सबसे बरा बंदा वो है, तो लगबग 7,000 में, 7,000 रुपया में पूरे 4 बंदे का 20 लाग का आप टॉप आप पॉलिसी ले सकते हैं, इस पे भी हम बाद में आएंगे, तो ये टॉप आप हो गया, फिर आउट पेसेंट केर भी आजकल मिलने लगा कि मैं एडमिट ना हूँ, सिरफ और सिरफ मैं 2 घंटे, 1 घंटे के लिए गया, तो मेरे को आउट पेसेंट चाहिए, उसमें लगबग 1 लाग रुपे तक की पॉलिसी मिल जाती, पर ये comparatively महगे होते हैं, 20 से 25 जार रुपे आ जाता है, इसमें 1 लाग रुपे का आउट पेसेंट केर पॉलिसी लेने के लिए ठीक है, इसके बाद और आती है, डियाविटीज सेफ की बंदे को पहले से डियाव हो है ना, तो वो ले सकता है, फिर cancer care policy आजकल आया है, women care, women care है, जिसमें सिरब women's related कुछ ऐसे disease हैं, critical disease हैं, जिसको हम care करते हैं और normal disease को भी care करते हैं, तो वो women care segment के अंदर आ गया है, फिर होता है red carpet या senior citizen policy, उसमें हम 60 plus के बंदे को वो policy देते हैं, पर इन सब में ना, कुछ co payment होती, co payment क्या होती है, कि उस case में क्या कहता है, कि 70% company आपका bear करेगी और 30% customer को pay करना होता है, तो ये senior citizen या red carpet policy होती है, है ना, 60 case में जाके वो बंदा ले रहा है और throughout the life उसका cover रहता है, 70% company पे करेगी, 30% आपको pay करना होगा, और उसके बहुत सारे feature होते हैं, उसमें कु बहनों, भाईयों, मेरे गुरुजनों, बुजर्गों, जो भी आप मेरे को देख रहे हो, आज हमने आपको insurance का concept दिया है, कि इस तरह से insurance होता है, अब कौन सा insurance हम कराएं, कैसे हम कराएं, ये वीडियो देखने के लिए, आप हमारे channel को subscribe कीजिए, like कीजिए, comment कीजिए, ठीक आप हमारा channel देख रहे हैं, insurance की बात, कुलदीप का त्याइन के साथ, thanks for watching us, bye bye, फिर मिलेंगे एक break के बाद, अपना ख्याल लखें, अपने परिवार का ख्याल लखें, भारत माता की जए